धन्यवाद अध्यक्ष महोदय। अध्यक्ष महोदय, सामाजिक सुरक्षितता, सोशल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए ईपीएस 95 पेंशन लाभार्थियों ने अपने परिश्रम से देश के विभिन्न संगठनों को मजबूत बनाने में अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और देश के औद्योगिक एवं आर्थिक विकास में प्रमुख योगदान दिया है। देश भर के पांसठ लाख से ज़्यादा लोग ईपीएस 95 पेंशनरों के लिए वर्तमान में दी जाने वाली पेंशन की राशि बहुत ही कम है, जिससे उनकी आजीविका पर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है और वो मूलभूत स्वास्थ्य सेवाओं से वंचित रह जा रहे हैं। 2018 में श्रम संबंधित सदस्य समिति की रिपोर्ट और ईपीएफओ की संबंधित उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश की गई है कि ईपीएफ ईपीएस 95 पेंशन योजना के तहत राशि बढ़ाई जानी चाहिए। इसके अतिरिक्त 2013 में कोश्यारी समिति ने भी इस राशि को बढ़ाने का अनुमोदन किया है। मैं सरकार से मांग करता हूं कि ईपीएस 95 योजना के तहत आने वाले पेंशनरों की मांग मांगों पर कार्रवाई करें और इसके लिए केंद्र सरकार ईपीएस 95 पेंशन योजना में आवश्यक परिवर्तित करे। ईपीएस 95 पेंशनरों को और उनके परिवारों को कम से कम दस हजार रुपए प्रति माह की मूल पेंशन दी जानी चाहिए और साथ में महंगाई भत्ता या मुफ्त स्वास्थ्य सेवा प्रदान की जाए, जिससे इस पेंशन भोगियों को इसका लाभ मिले और उन्हें सेवानिवृत्ति के बाद किसी वित्तीय संकट का सामना न करना पड़े। धन्यवाद सर।
न्यूनतम पेंशन पिचहत्तर सौ प्लस महँगाई भत्ता, यानी कि ईपीएस 95 के तहत कवर्ड 60 लाख से भी ज़्यादा पेंशन धारकों की मोस्ट पेंडिंग डिमांड को लेकर भाजपा के मंत्री ने आखिरकार सदन में उठाया है मुद्दा। न्यूनतम पेंशन बढ़ाकर यहाँ पर पेंशन धारकों को कृतज्ञ करे मोदी सरकार, ये उठाई है मांग। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, देश भर के 60 लाख से भी ज़्यादा ईपीएस 95 के तहत कवर्ड पेंशन धारक लगातार मांग कर रहे हैं कि उनकी न्यूनतम पेंशन जो है वो हज़ार रुपये से बढ़ाकर पिचहत्तर सौ रुपये कर दिया जाए, उनको महँगाई भत्ता दिया जाए और उनके उनके आश्रितों को मुफ्त मेडिकल सुविधाएँ दी जाएं तथा जो इस योजना के तहत कवर्ड नहीं या तो उनको कवर किया जाए या फिर उनको पाँच हज़ार रुपये की पेंशन दी जाए। इस पर यहाँ पर भाजपा के ही मंत्री ने सदन में मुद्दा उठाया है। बता दें, इससे पहले भी संसद की एक समिति ने मंगलवार को कहा था कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की पेंशन योजना के तहत अंशधारकों को न्यूनतम मासिक पेंशन के रूप में महज हज़ार रुपये मिल रहे हैं, जो बेहद ही कम है। ऐसे में ज़रूरी है कि श्रम मंत्रालय पेंशन राशि बढ़ाने का प्रस्ताव आगे बढ़ाए। श्रम पर संसद की समिति, जो स्थायी समिति ने है, वो अपनी रिपोर्ट पेश करती है। यहाँ पर श्रम मामलों पर संसद की स्थायी समिति ने रिपोर्ट में बात कही है कि आठ साल पहले हज़ार रुपये मासिक की न्यूनतम पेंशन निर्धारित की गई थी, जो पूरी तरह से अपर्याप्त है। पेंशन को व्यवहारिक स्तर तक बढ़ाने के लिए श्रम मंत्रालय को वित्त मंत्रालय के इस समय बजट के लिए प्रस्ताव भेजना चाहिए। रिपोर्ट में कहा गया है कि मंत्रालय ने 2018 में उच्च अधिकार प्राप्त निगरानी समिति बनाई थी, जिसका उद्देश्य कर्मचारी पेंशन योजना 1995 का मूल्यांकन और समीक्षा करना था। तब तो संसद की स्थायी समिति ने भी ये मान लिया है कि हज़ार रुपये न्यूनतम पेंशन बेहद ही कम है, इसको बढ़ाएं और वित्त मंत्रालय इसकी मंजूरी दे, उसकी पहल श्रम मंत्रालय खुद करे। दोस्तों वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।